नमस्कार, मैं हूं राजेंद्र धमीजा। आप देख रहे हैं मेरा चैनल Astro Sobhagya. मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दे रहा हूं, इसे आप ध्यानपूर्वक सुन लें और ठीक से समझ लें। आज के युग में सही जानकारी का बहुत महत्व है। जिसके पास ठीक जानकारी नहीं होती उसे लोग आसानी से ठग लेते हैं। बैंकिंग फ्रॉड का भी यही सिस्टम है। ओटीपी नंबर लेकर फ्रॉडिये खाता खाली कर देते हैं। इसी तरह की ठगी अन्य क्षेत्रों में भी है। Rudraaksh के मामले में तो ठगी बहुत ज्यादा है। जो फोटो इस वीडियो के कवर पर मैंने लगाया है उसे आप ध्यान से देखें। उस पर एक rudraaksh लगा है जिस पर त्रिशूल व शंख बने हुए हैं। ऐसे rudraaksh के विवरण में यही लिखा जाता है कि भगवान शंकर की कृपा से यह rudraaksh के एक पेड़ से प्राप्त हुआ है। यह दुर्लभ है, देखने से ही पुण्य मिलता है, देखने वाले का भाग्य खुल जाता है, रुके हुए काम बनने लगते हैं, नौकरी में पदोन्नति हो जाती है, धन के भंडार भर जाते हैं। इसे आप अपने पूजा स्थान में रखें, आपको कुबेर का खजाना मिल जाएगा, धन के भंडार हमेशा भरे रहेंगे। ये सब बातें बहुत ही बढ़ा चढ़ाकर कही जाती हैं या लिखी जाती हैं ताकि इस rudraaksh को देखने वाला प्रभावित हो जाए और ऐसे दुर्लभ rudraaksh को प्राप्त करने के लिए प्रयास शुरू कर दे। अब मैं बताता हूं इस rudraaksh की वास्तविकता क्या होती है। Rudraaksh पेड़ का फल है, पेड़ पर ही लगता है। इसके ऊपर आवरण होता है जिसे छीलने के बाद पता लगता है कि rudraaksh के ऊपर कितने मुख बने हैं या कुछ और बना हुआ है। Rudraaksh के ऊपर जो धारियां बनी होती हैं वही इसके मुख होते हैं। कभी-कभी दो या तीन rudraaksh आपस में प्राकृतिक तौर पर जुड़े हुए भी होते हैं। इन्हें गौरीशंकर या गौरी पाठ rudraaksh कहा जाता है। ये असली भी होते हैं और नकली भी। जब इनकी डिमांड अधिक होती है तो दो rudraaksh को ठीक से काटकर कारीगर नकली gaurishankar rudraaksh भी बना देते हैं। Rudraaksh के ऊपर सूंड जैसी आकृति भी कभी-कभी बनी हुई मिलती है। ऐसे rudraaksh को ganesh rudraaksh कहा जाता है। ऐसे rudraaksh प्राकृतिक तौर पर मिल जाते हैं, परंतु पेड़ पर लगने वाला ऐसा rudraaksh मैंने आज तक नहीं देखा जिस पर शंख या त्रिशूल बना हुआ हो, और वह भी इतना साफ। अगर ऐसा कभी होगा तो त्रिशूल और शंख साफ नहीं होगा, केवल मिलती जुलती आकृति हो सकती है। ऐसा होने पर भी वह वास्तव में चमत्कार ही होगा।
सोशल मीडिया में घूमने वाले ये सब nakli rudraaksh ही होते हैं। ये बनते कैसे हैं अब ये समझ लें। त्रिशूल और शंख की डाई बनवाई जाती है। panchmukhi rudraaksh सबसे सस्ता मिलता है। नेपाल से ये बोरियों में भर कर आते हैं। एक rudraaksh का बारीक बुरादा बनाकर उसमें एल्फी या चिपकाने वाला पदार्थ मिलाकर डाई में भरकर सामान्य से panchmukhi rudraaksh पर चिपका दिया जाता है। इस तरह चमत्कार करने वाला त्रिशूल और शंख वाला rudraaksh तैयार हो जाता है। इसकी कोई एमआरपी नहीं होती, यानी मैक्सिमम रिटेल प्राइस। जैसा ग्राहक मिला वैसे ही भाव में बेच दिया। ग्राहक बीस रुपए देगा तो यह बीस रुपए में मिलेगा और बीस हजार देगा तो यह बीस हजार में भी बिक जाएगा। यह आपको हरिद्वार या बनारस में गंगा घाट के आसपास सड़क पर बैठे rudraaksh बेचने वालों के पास मिल जाएगा। किसी भी धार्मिक स्थान पर यह मिल सकता है जहां पर अनजान और भोले भाले तीर्थ यात्री आते हैं। विश्वास रखें, यह पूरी तरह नकली होता है, इसमें कोई चमत्कार नहीं होता। आपको मेरी बात पर विश्वास नहीं हो तो ऐसा rudraaksh खरीदें और उसे पानी में उबाल दें। शंख, त्रिशूल और rudraaksh सब अलग-अलग हो जाएगा। यही असली और नकली की सही पहचान है। वीडियो बनाने का मेरा उद्देश्य अधिक से अधिक जानकारी आम आदमी तक पहुंचाना है। इस वीडियो में केवल इतना ही। अगले वीडियो में बात करेंगे किसी और विषय पर। ज्योतिष संबंधी किसी और जानकारी की जरूरत हो तो मुझे कमेंट्स में सूचित करें। सारी जानकारी को आपने ध्यान से सुना और समझा, इसके लिए धन्यवाद। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें व शेयर अवश्य करें ताकि आपके सभी मित्रों को जरूरी जानकारी मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद।